अब मैं आपको टेबल्स के कोड दिखाता हूँ और बहुत सारे रो लूप के द्वारा कैसे डिस्प्ले कराए जाते हैं वो भी दिखाता हूँ। पहले एक फ़ाइल बना लीजिए tables.php और नोटपैड पे आके देखिए कोड इस तरीके से होगा। तो सबसे पहले आपको मैंने यहाँ पर इको बी आर चार पांच बार लिख दिया है ताकि ऊपर से ब्लैंक लाइन डालने के लिए। कोड यहाँ से शुरू होता है। इको और डबल कोट के अंदर आपको लिखना होगा, जैसे आप एच टी एम एल में लिखते हैं सेम वैसे ही। Table border is equal to border का with one, T R echo के कोट के अंदर टी आर मतलब टेबल रो, फिर टेबल हेडिंग, तो T H table heading name, फिर टी एच सिटी, दो कॉलम्स हम ऐड कर रहे हैं। और ये टेबल रो यहाँ ओपनिंग थी, यहाँ पर ये क्लोज हो गई है। अब सेकंड रो के लिए, क्योंकि हेडिंग भी अपने आप में एक रो है इसलिए यहाँ पर टी आर लिखा गया। अब यहाँ पर दोबारा लिखा जाएगा T R open, T R ये क्लोज और T D table data Amit और यहाँ पर गाजियाबाद। तो कोड आप देख लीजिए, इको में डबल कोट के अंदर होगा टी डी और स्लैश टी डी, अमित होगा इंफॉर्मेशन, कॉमा करके अब दूसरी रो का वैल्यू दे सकते हैं डबल कोट के अंदर। अब इसको रन करके देखते हैं, सेव करके ब्राउज़र में आइए और रिफ्रेश करिए। तो आप देख सकते हैं कि नेम और सिटी आपकी हेडिंग के रूप में आ गया है, ऑटोमेटिक बोल्ड हो गया क्योंकि हमने टी एच में डाला था, और अमित और गाजियाबाद ये आपका रो, पहली रो की इंफॉर्मेशन आ गई। अब मैं चाहता हूँ ये दस बार आ जाए, तो उसके लिए आपको लूप डालना होगा। जैसे मैंने यहाँ पर लूप तैयार कर रखा है, इस लूप को यहाँ से कट करके जैसे ये ये तीन लाइन के कोड को हमको रिपीट करना है, तो फॉर इससे ऊपर आएगा और ब्रैकेट नीचे क्लोज आएगा। और देखिए फॉर लूप को I is equal to one, I is less than equal to ten, I plus plus, यानी ये कोड दस बार रन होगा। अब सेव करके रन करके देखिए, तो देखिए ये कोड दस बार रन हो रहा है। अब मैं क्या चाहता हूँ, ये जो बार बार अमित आ रहा है इसके आगे वन टू थ्री फोर करके टेन तक आ जाए और सिटी में भी वैसे आ जाए। तो उसके लिए लूप के अंदर आप देखिए जैसे डॉलर वन है तो dollar I sorry dollar I जो वेरिएबल है कॉपी करके जहाँ पर अमित है, क्यों देखिए टेबल डेटा ये ओपन है और ये टेबल डेटा क्लोज है, तो इसके अंदर ही डालना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, स्पेस दे दीजिए। उसी प्रकार गाजियाबाद में भी स्पेस देकर यहाँ पर भी पेस्ट कर दीजिए। आपको यहाँ पर डॉलर आई देना पड़ेगा क्योंकि यहाँ आपने डॉलर आई दे रखा है वेरिएबल के लिए। अब सेव करके इसको ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश करिए तो आप देख सकते हैं अमित वन से लेके अमित टेन तक आ जाता है और सिटी भी गाजियाबाद वन से लेके गाजियाबाद टेन तक आ जाता है। तो जब आप डेटाबेस से डेटा निकालेंगे तो निकला हुआ डेटा को आप इस तरीके से टेबल में डिस्प्ले करवा सकते हैं। Thank you.